दो दिल मिले तो फूल खिले और दिल से निकले SMS दिल से, SMS दिल से, SMS दिल से।
दिलों की बंद खिड़की खोलना जुर्म जैसा है, भरी महफिल में सच बोलना जुर्म जैसा है। कहाँ तो लोग लोगों के दिलों में कैद रहते थे, अब तो अपने ही दिलों में झांकना जुर्म जैसा है। नमस्कार, आदाब, मैं हूं आपके साथ अंकिता थपलियाल और बहुत बहुत स्वागत आप सबका Mahuaa Plus के उस स्पेशल शो में जिसका नाम है SMS दिल से। SMS का मतलब शॉर्ट मैसेज सर्विस से होता है, लेकिन इस शो में SMS का मतलब है सोल मीट सोल, यानी आत्मा से आत्मा का मिलन, दिल से दिल की मुलाकात आपके मैसेज के जरिए। दोस्तों, दिल के दरवाजे हमेशा खुले रखने चाहिए, तभी तो लोगों से राब्ता भी बना रहता है, मुलाकातों का सिलसिला जारी रहता है, वरना फिर आप अपनी ही नज़रबंदी में कैद होकर रह जाते हैं। इसीलिए दूसरों के दिलों में दस्तक देते रहिए और औरों को अपने भी दिल में जगह दीजिए। अच्छे दोस्तों की संख्या बढ़ाइए ताकि दिल अकेला ना पड़े और जिंदगी संवरती रहे। बहरहाल शो को आगे बढ़ाते हैं, लेकिन उससे पहले बता दूं कि आज है फ्राइडे, यानी आज SMS दिल से के लिए बहुत खास दिन है, यानी मैसेज ऑफ the week के बारे में बताने का दिन है। लेकिन किसका SMS बना है मैसेज ऑफ the week और कौन है वो लकी विनर, ये सब बताऊंगी लेकिन शो के एंड में। अभी तो शुरुआत करते हैं अपने खूबसूरत कार्यक्रम की खूबसूरत गीत के साथ।
देखी के ब्यूटी चिउटी दिलवा में काटाता। ए देखी के ब्यूटी चिउटी दिलवा में काटाता। ले लहई दिल दिल दिल, ले लहई दिल हमार सीना में नया टाटा। ले लहई दिल हमार सीना में नया टाटा। देखी के ब्यूटी चिउटी दिलवा में काटाता। ले लहई दिल हमार सीना में नया टाटा। ले लहई दिल हमार सीना में नया टाटा। काबू में शरीर नइखे बढ़ल धड़कन हो।
कुछ दिन और संभारा राजा मान हो।
हाँ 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 हाँ। राम जी चढ़ा देले बारे कवन रंग हो।
राज सुघराई के सब तोहरा संग हो।
माना कदबाली झूली झूली गाल चाटाता, माना कदबाली झूली झूली गाल चाटाता। ले लहई दिल दिल दिल, ले लहई दिल हमार सीना में नया टाटा, ले लहई दिल हमार सीना में नया टाटा।
वाह, क्या खूबसूरत गीत था भाई। वाकई में कार्यक्रम का आगाज़ तो ऐसे ही होना चाहिए, है ना। लेकिन आपको बता दूं, इस शो में ना मैं आपको खूब सारे प्यारे प्यारे गाने सुनाऊंगी, आपसे मीठी मीठी बातें भी करूंगी। तो चलिए अब मीठी मीठी बातें करने का सिलसिला शुरू करते हैं, यानी पढ़ते हैं आपके भेजे गए प्यारे प्यारे मैसेजेस। और जो आज का सबसे पहला जो हमें मैसेज आया है वो आया है हजारीबाग से। सुंदर ने हमें मैसेज किया है और इन्होंने लिखा है कि मुझे एक लड़की से मोहब्बत हो गई है, मैं उसे अपने दिल के एहसास बताना चाहता हूँ, लेकिन डर लगता है कि कहीं वो मुझे आवारा और बदमाश ना समझ ले। आप कोई ऐसा उपाय बताएं कि मेरा काम भी बन जाए और वो मुझे गलत भी ना समझे। सुंदर, आपका नाम ना वाकई में बहुत सुंदर है, लेकिन ये आपसे किसने कह दिया कि प्यार करने का मतलब आवारा या फिर बदमाश होना होता है? इस तरह की सोच ही प्यार को बदनाम करती है दोस्त। जो प्यार को खेल समझते हैं वो प्यार को बदनाम करते हैं। अगर आप वाकई उस लड़की से प्यार करते हैं तो उसे अपने दिल के एहसास बता डालिए। समझ गए? बिल्कुल मत सोचिए। और चलिए ये प्यारा सा गाना आपके लिए और आपकी होने वाली मोहब्बत के नाम।
लड़ते नजरिया लड़ते नजरिया, हाँ लड़ते नजरिया नैना चार हो गए, लड़ते नजरिया नैना चार हो गए। प्यार राजा प्यार तो से प्यार हो गए, प्यार राजा प्यार तो से प्यार हो गए।
लड़ते नजरिया नैना चार हो गइल, लड़ते नजरिया नैना चार हो गइल। प्यार गोरी प्यार तो से प्यार हो गइल, प्यार गोरी प्यार तो से प्यार हो गइल।
हाँ, छोड़ा कलाई सैया रोकना डगरिया, उठत करे जलवा में प्रीत के लहरिया। हाँ, छोड़ा कलाई सैया रोकना डगरिया, उठत करे जलवा में प्रीत के लहरिया। कैला का जादू ऐसन बोल सांवरिया, कैला का जादू ऐसन बोल सांवरिया। पहले नजर में, हाँ, पहले नजर में दिल तो हार हो गए। प्यार राजा प्यार तो से प्यार हो गए, प्यार राजा प्यार तो से प्यार हो गए।
जब से समय लो तू दिल में गुजरिया, लिखी देनी नाम तोहरे सगरी उमीरिया।
हो जब से समैलो तू दिल में गुजरिया, लिख दीनी नाम तोहरे सगरी उमेरिया। अब नाही टूटी कबहू प्रीत के रसरिया, अब नाही टूटी कबहू प्रीत के रसरिया। ई जिंदगानी, ई जिंदगानी अब तो हार हो गइल। प्यार गोरी प्यार तो से प्यार हो गइल, प्यार गोरी प्यार तो से प्यार हो गइल।
मुझे ना यार एक बात समझ में नहीं आती, लोग प्यार तो करते हैं लेकिन फिर इतना डरते क्यों हैं और ये प्यार को अलग अलग परिभाषा क्यों दे देते हैं? कभी समझते हैं कि अगर हम किसी को प्रपोज करेंगे तो शायद हमारा इम्पैक्ट उस पर क्या पड़ेगा, शायद वो हमें बदमाश ना समझे, जैसे कि अभी उन्होंने कहा। तो आपसे कहना चाहूँगी, प्यार एक पाक शब्द है, बहुत खूबसूरत शब्द है। इसमें जितना डूबते चले जाएंगे उतनी मोहब्बत आपकी बढ़ती जाएगी। तो प्यार को प्यार से रखिए ना, प्यार को समझिए ना, किसी के दिल के किसी के जज्बातों को ज़रूर समझिए। समझ गए? हम भी समझ गए कि वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का। कहीं जाएगा नहीं, देखते रहिए SMS दिल से। ब्रेक के बाद बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Mahuaa Plus के खास शो में, जिसका नाम है SMS दिल से, यानी कि सोल मीट सोल। और आज है दोस्तों फ्राइडे, आज का दिन है बेहद खास, यानी आज मैसेज ऑफ the week के बारे में बताने का दिन है। और मैं जानती हूँ कि कौन है आज का लकी विनर, ये जानने के लिए आपका दिल है बेकरार, लेकिन इसके लिए करना पड़ेगा आपको थोड़ा इंतज़ार, क्योंकि अभी मुझे पढ़ने हैं आपके मैसेज कई बार। अरे वाह, ये तो शायरी हो गई। खैर चलिए आगे बढ़ते हैं और पढ़ते हैं अगला मैसेज। और ये मैसेज जो हमें भेजा है, ये भेजा है हमें रीना ने भदोही से। इन्होंने लिखा है कि मेरी एक बहुत अच्छी फ्रेंड है, वो अपनी रिश्तेदारी में एक लड़के से बहुत प्रेम करती है, लेकिन ये बात मेरे सिवा और कोई नहीं जानता। अब मेरे घर वालों ने उसी लड़के से मेरी शादी तय कर दी है। अरे बाप रे, मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करूं। रीना, हालात कभी कभी इंसान को ऐसे मोड़ पर ले आकर खड़ा कर देते हैं कि जहां उसके लिए फैसला लेना ना बेहद मुश्किल हो जाता है। आपके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ है, लेकिन मेरी मानिए तो आप शादी से साफ साफ मना कर दीजिए, नहीं तो आप अपनी ही नज़र में गुनहगार बन जाएंगी और अपनी फ्रेंड की नज़र में भी। वैसे भी अगर शादी हो भी गई तो भी तनाव ना बना रह सकता है। उस लड़के को आप पति की निगाह से कम दोस्त के आशिक के रूप में ज़्यादा देखेंगी, है ना? इसीलिए शादी के लिए मना करना उचित ही रहेगा। और हाँ, हो सके तो अपने दोस्त से सलाह लेकर घर वालों को सारी बात बता दीजिए और कोशिश कीजिए कि इसी उलझे हालात में आपके दोस्त की शादी उस लड़के से तय हो जाए। बीच भंवर में फंसी एक लव स्टोरी को क्या पता आपकी मदद से एक खूबसूरत एंड मिल जाए। समझ गई? तो चलिए ये खूबसूरत सा गाना आपके लिए।
कुछ कहा था दिल के धड़कन, सुनला सुनला सजन। हाँ, कुछ कहा था दिल के धड़कन, सुनला सुनला सजन। कुछ कहा था दिल के धड़कन, सुनला सुनला सजन। कोनो मंतर कोनो जादू का दिहला हम पे बाबू, कोनो मंतर कोनो जादू का दिहला हम पे बाबू। दिल नहीं लागेला तोहरा बिन जब से लड़ल नयन। सजन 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 मोरे सजन। तोहरा के नाही देखी ता दिल में करार ना मिले, बगिया बसंत बा बदन फिर भी बहार ना मिले। तोहरा के नाही देखी ता दिल में करार ना मिले, बगिया बसंत बा बदन फिर भी बहार ना मिले। अब दिलवा से दूर ना जा, हाय हमरा में तू समा जा। अब दिलवा से दूर ना जा, हमरा में तू समा जा। प्यार के रंग में जा वैसे जैसे खुशबू पवन। सजन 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 मोरे सजन। पागल का दिहल प्यार में अखियां में अखियां डाल के, तोहरे बदे जवानी हम रख ले हई संभाल के। हाय पागल का दिहल प्यार में अखियां में अखियां डाल के, तोहरे बदे जवानी हम रख ले हई संभाल के। बहिया में तू हमके लेला, काहे बिरहा के दुख बदेला। बहिया में तू हमके लेला, काहे बिरहा के दुख बदेला। कैसे मनाई मन के अपना मानेला नाही मन। सजन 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 मोरे सजन।
दोस्तों, दोस्ती और प्यार दोनों दिल के मामले होते हैं। दोनों जितने मजबूत होते हैं उतने ही नाजुक भी होते हैं। छोटी सी भी गलतफहमी दरार डाल देती है आपकी दोस्ती में, आपके प्यार में। इसीलिए हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि गलतफहमी ना हो, और अगर कभी कुछ हो भी तो उसे तुरंत दूर करने की कोशिश करनी चाहिए। बहरहाल आगे बढ़ते हैं, पढ़ते हैं हमारा अगला मैसेज। हमें मैसेज आया है झरिया से और इसे भेजने वाले हैं आनंद राज। इन्होंने लिखा है कि मैं एक लड़की से प्यार करता हूँ, आजकल वो मुझसे बहुत नाराज़ है और बात भी नहीं करती, जबकि गलती भी उसी की है, लेकिन वो कहती है कि मैं उससे प्यार नहीं करता और जानबूझकर उसे तंग करता हूँ <laughs> ताकि वो मुझसे दूर चली जाए। अब मैं कैसे बताऊं कि मैं उसे कितना प्यार करता हूँ। आनंद, आपके लिए तो मैं यही कहूँगी कि हम तो करते हैं वफा, फिर भी लोग खफा होते हैं। ये तो दस्तूर है दुनिया का, अच्छे को बुरा कहते हैं। खैर, टेंशन को छोड़िए, वो नाराज़ हैं तो मान भी जाएंगी, समझ लीजिए इस बात को। भाई प्यार किया है आपने, मजाक थोड़ी किया है। और अब आप जैसा प्यार करने वाला है तो फिर मानना ही पड़ेगा दोस्त। मैं भी उनसे शो के ज़रिए गुजारिश करती हूँ कि वो मान जाए प्लीज़। आनंद आपसे बहुत प्यार करते हैं, हाँ आप उनको बहुत प्यार करते हैं और उनकी नाराज़गी से उदास भी हैं। और चलिए आप टेंशन को करते हैं दूर, अपने मूड को एकदम से फ्रेश करते हैं इस गाने, इस खूबसूरत गीत के बाद।
यस, समझ गए ना? वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, कहीं जाएगा नहीं, देखते रहिए SMS Dil Se। और ब्रेक के बाद बहुत बहुत स्वागत बा रहुआ सबके फेवरेट शो में, जोना के नाम हुए SMS Dil Se, यानी कि सोल मीट सोल, जहाँ होला दिल से दिल की बात, जहाँ होला दिल से दिल की मुलाकात। दोस्तों, आज हवे फ्राइडे, मतलब शुक्रवार, यानी कि फैसले के दिन, लकी विनर चुनाए के दिन, मैसेज ऑफ the week के रिजल्ट के दिन। केकर मैसेज ए हफ्ता के सरताज मैसेज रहल बा, ई बतावे के दिन। बाकी अभी ना बताई, तनी इंतजार करी। वैसे भी जौन मजा इंतजार में बा वो मुलाकात में कहाँ। तो मैसेज ऑफ the week के बारे में जाने के खातिर अभी कर इंतजार, हाँ, अगला मैसेज पढ़े खातिर हम बानी बेकरार। तो चली जा पढ़ल जाओ अगला मैसेज। ई मैसेज कहाँ से आइल बा, एकर जिक्र नहीं के। हाँ, बाकिर के भेजल बा ओकर नाम जरूर बा। ई मैसेज भेजले बाड़ी ज्योति सिन्हा। इनकर मैसेज बा कि प्यार करने से नहीं होता, निभाने से होता है। ज्योति, आपने बिल्कुल सही बात कही है, बड़ी समझदारी भरी बात आपने कही है। और ये सच है कि प्यार तो हर कोई कर लेता है और दरअसल प्यार कोई करता नहीं, बस हो जाता है। लेकिन प्यार की असल परीक्षा तब होती है जब उसके सामने मुश्किलें आती हैं। उस समय जिसने प्यार को प्यार से निभा लिया, उसका प्यार हमेशा बरकरार रहता है। गलतफहमियां, शक, तमाम ऐसी बातें हैं जो प्यार करने वालों के बीच दरार डालती हैं और इन सब के चलते प्यार करने वालों में दूरियां बढ़ जाती हैं। लेकिन तभी प्यार को समझदारी से हैंडल करने और निभाने की ज़रूरत भी होती है। आप भी अगर किसी से प्यार करते हैं ना, या फिर करते ही होंगे, तो उसे निभाना सीखिए। और चलिए सुनते हैं एक और बढ़िया सा गाना।
तोहरा से हमका कितना प्यार बा, तोहरा से हमका कितना प्यार बा, कैसे हम बताई समझाई कि जियरा हमरा ना बेकरार बा।
तोहरा से हमका कितना प्यार बा, तोहरा से हमका कितना प्यार बा, कैसे हम बताई समझाई कि जियरा हमरा कितना बेकरार बा। हे ओ
आज पहली बार पिया देखे तो ही प्यार से, भैला एहसास दिलवा मिलई दिल हार के। ओ आज पहली बार पिया देखे तो ही प्यार से, भैला एहसास दिलवा मिलई दिल हार के। कल तक जे बैरी रहल आज भैला अपना, दिल में समायल जैसे अखियां में सपना। कहत न जाई कहीं न पाए के दिल में हमरा चैन न करार बा।
कैसे हम बताई समझाई कि जियरा हमरा कितना बेकरार बा। हे ओ।
बैरी संग बांध के प्रीतिया के डोरी, दिलवा हमार तू चुराई लहलु गोरी। हाँ, बैरी संग बांध के प्रीतिया के डोरी, दिलवा हमार तू चुराई लहलु गोरी। बनी के सवनवा तू बरसुहिया पे, अगिया बुझाई देलु हमरे जिया के। अब आस नाही न बुझाई कि दिलवा हमरा तोहरा पे निसार बा।
कैसे हम बताएं समझाएं कि जियरा हमरा कितना बेकरार बा।
हे
दोस्तों, प्यार ऐसी चीज़ है कि लोग धोखा खा जाते हैं फिर भी भरोसा करते रहते हैं, जबकि प्यार में समझदारी की भी बहुत ज़रूरत होती है और प्यार को निभाने के लिए तो ख़ास तौर पर समझदारी की ज़रूरत पड़ती है। बहरहाल आगे बढ़ते हैं और पढ़ते हैं हमारा अगला मैसेज। और ये मैसेज हमें भेजा है वीरेंद्र जायसवाल ने पटना से। इन्होंने लिखा है कि मैं एक लड़की से प्यार करता हूँ, वो भी मुझे बहुत प्यार करती है, लेकिन उसने मेरा भरोसा तोड़ दिया है। उसने अपने दोस्तों के सामने मुझे एक छोटी सी बात के लिए जलील किया। उसने मेरा कहना नहीं माना। मैं बहुत बेचैन हूँ, मुझे उससे ये उम्मीद नहीं थी। वीरेंद्र, रिलैक्स, शांत हो जाइए, पहले अपने दिमाग को ठंडा कीजिए। यूँ प्यार में नाराज़गी अच्छी नहीं होती दोस्त। उन्हें आपके साथ ऐसा बिहेव नहीं करना चाहिए था, इस बात को मानती हूँ मैं, लेकिन ज़रा ठंडे दिमाग से सारी घटना पर गौर करिए कि क्या वाकई उनकी ही गलती थी या आपने ही अपना हक जमाने के चक्कर में कुछ ज़्यादा ही उन पर दबाव डालना शुरू कर दिया। अगर ऐसा है तो उन्हें सॉरी बोल दीजिए, और न भी हो तो ऐसी बातों को ना दिल पर नहीं लगाते। भाई प्यार किया है, प्यार में ना ये सब छोटी मोटी चीज़ें चलती रहती हैं, प्यार के लिए अच्छा नहीं होता। बहरहाल अभी के हालात पर आपके लिए एक शेर अर्ज करती हूँ। करवट बदल बदल के हर एक रात काट दी, कच्चे मकान में अब की भी बरसात काट दी। वो सर भी काट देता तो होता ना कुछ मलाल, अफसोस ये है उसने मेरी बात काट दी। चलिए सुनते हैं ये खूबसूरत सा गीत।
जहिया से देखले दिलवा इलो इलो बोले, हाँ, जहिया से देखली दिलवा इलू इलू बोले, जहिया से देखली दिलवा इलू इलू बोले, दिल इलू इलू बोले। राजा हो राजा तोहरे पर मनवा डोले, राजा हो राजा तोहरे पर मनवा डोले।
अखिया में सपना सजवनी होले होले, अखिया में सपना सजवनी होले होले, सजवनी होले होले। रानी हो रानी तोहरे पर मनवा डोले, रानी हो रानी तोहरे पर मनवा डोले।
देखा देखी भइल जसही मिलल नजरिया, चोर बन के घुस गईला दिल के भीतरिया। हाँ, देखा देखी भइल जसही मिलल नजरिया, चोर बन के घुस गईला दिल के भीतरिया। चढ़ल जवानी गुदरावे होले होले, चढ़ल जवानी गुदरावे होले होले, गुदरावे होले होले। राजा हो राजा तोहरे पर मनवा डोले, राजा हो राजा तोहरे पर मनवा डोले।
ऐसे न बोला हमरो डोला ता ईमान हो, तू ही हमर जान हो, तू ही मोर परान हो। ए ऐसे न बोला हमरो डोला ता ईमान हो, तू ही हमर जान हो, तू ही मोर परान हो। इहे तोर अदाता मोर दिल के दरवाजा खोले, इहे तोर अदाता मोर दिल के दरवाजा खोले, दिल के दरवाजा खोले।
राजा हो राजा तोहरे पर मनवा डोले,
ए रानी हो रानी तोहरे पर मनवा डोले।
राजा हो राजा तोहरे पर मनवा डोले।
इश्क में ना गुस्सा नहीं करना चाहिए, और गुस्सा अगर हो भी तो मान लेना चाहिए।
जैसे मेरे को गुस्सा आता है इस घंटी पर जो हर समय के बाद टैं टैं बज जाती है, लेकिन हाँ, अब यहाँ पर ही ब्रेक भी तो बहुत ज़रूरी है ना, तो चलिए यहाँ पर करते हैं थोड़ा सा रेस्ट, यानी लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। कहीं जाएगा नहीं, देखते रहिए SMS दिल से। ब्रेक के बाद बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Mahuaa Plus के खास शो में जिसका नाम है SMS दिल से। जी हाँ, एक ऐसा शो जहां होती है आपकी दिल की बात, जहां आपके एहसास हमारे साथ आप शेयर करते हैं और उनको हम पहुंचाते हैं उन तक जिनसे आप कुछ कहना चाहते हैं। जी हाँ दोस्तों, एक ऐसा शो है जिसमें आप पिरोते हैं अपने एहसास। तो आइए अगले मैसेज की तरफ बढ़ते हैं और अगला मैसेज हमें आया है, ये आया है आरा से और इसे भेजने वाले हैं विमल सिन्हा। इन्होंने अपनी बात को कुछ शायरी शक्ल दी है। इन्होंने लिखा है, यूं तो भरोसा तो नहीं लेकिन किसी दिन आएगा, चंद टूटे ख्वाब मेरी आंखों से ले जाएगा, मेरी बाहों में लिपट कर सो रहा कोई यकीन, रफ्ता रफ्ता ये किसी दिन होश में आ जाएगा। विमल, बहुत खूब, वाकई बहुत अच्छा शेर है। लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगी, उम्मीदों को इस तरह से कमज़ोर नहीं पड़ने देना चाहिए, अपने हौसले को बनाए रखना चाहिए, समझे?
तन मन में बजल सहनाई के धक धक धड़कन बोले, तन मन में बजल सहनाई के धक धक धड़कन बोले, कैलसी जुलुम हर जाई के धक धक धड़कन बोले, हो कैलसी जुलुम हर जाई के धक धक धड़कन बोले।
तन मन में बजल सहनाई के धक धक धड़कन बोले, तन मन में बजल सहनाई के धक धक धड़कन बोले, कई लस्सी जुलूम हर जाई के धक धक धड़कन बोले, हो कई लस्सी जुलूम हर जाई के धक धक धड़कन बोले। धक धक धड़कन बोले, धक धक धड़कन बोले, धक धक धड़कन बोले, धक धक धड़कन बोले।
मारे लहरिया पुरवा बेअरिया सुधिया है राइल हमार हो। कासे कहीं राम दिलवा के बतिया मन बौराइल हमार हो। ओ मारे लहरिया पुरवा बेअरिया सुधिया है राइल हमार हो। अरे कासे कहीं राम दिलवा के बतिया मन बौराइल हमार हो। जियरा के कली मुस्काइल के धक धक धड़कन बोले। हो जियरा के कली मुस्काइल के धक धक धड़कन बोले।
तन मन में बजल सहनाई के धक धक धड़कन बोले।
कई लसी जुलुम हर जाई के धक धक धड़कन बोले।
हो गई लस्सी जुलूम हर जाई के धक धक धड़कन बोले। धक धक धड़कन बोले, धक धक धड़कन बोले, धक धक धड़कन बोले, धक धक धड़कन बोले।
और चलिए अब इस खूबसूरत गीत के बाद वक्त हो गया है यस एक छोटे से ब्रेक का। कहीं जाएगा नहीं, देखते रहिए SMS दिल से। अभी बहुत सारी बातें आपसे करनी बाकी हैं और हाँ, लकी विनर भी तो बताना है। देखते रहिए SMS दिल से, सिर्फ आपके फेवरेट चैनल Mahua Plus पर। ब्रेक के बाद बहुत बहुत स्वागत है आप सबका Mahuaa Plus के उस खास शो में जिसका नाम है SMS दिल से, यानी कि सोल मीट सोल।
और SMS दिल से का अब ये सफ़र आज के इस आखिरी चरण में आ पहुंचा है। और मुझे पता है कि आप ये जानने के लिए बेचैन हो रहे हैं, बेकरार हो रहे हैं कि किसका मैसेज बना है मैसेज ऑफ the week. ये बताऊंगी, लेकिन उससे पहले आज का आखिरी मैसेज भी तो पढ़ लिया जाए। इसे भेजा है पूनम ने और ये रांची से उन्होंने हमें मैसेज किया है। इन्होंने लिखा है कि मैं एक लड़के से बहुत प्यार करती थी, लेकिन किसी वजह से अब वो मेरी ज़िंदगी में नहीं है। मैं चाहती हूँ कि उसे भूल जाऊँ, फिर भी उसकी यादें दिल से निकलती नहीं है। पूनम, प्यार में ऐसा होता है, बिछड़ जाने के बाद भी यादें बनी रहती हैं और रह रह के टीस देती हैं। लेकिन ऐसे मामलों में भूलना ही बेहतर होता है, और या फिर उन यादों को इस तरह से याद करना चाहिए कि कष्ट ना हो, समझी? बल्कि बीते पल के खूबसूरत एहसास की तरह वो आपके जहन में बरकरार रहे। समझ गई? तो इसे जबरन भूलने की कोशिश बिल्कुल मत कीजिए। फिलहाल आपके दर्द पर ही शेर अर्ज है। अब तो यह भी न रहा याद मिले कब थे, मगर उस मुलाकात का अब तक भी असर बाकी है। और आइए सुनते शो का आखिरी गाना।
कैसे बाबूजी से कहे, कैसे भौजी से कहे, कैसे बाबूजी से कहे, कैसे भौजी से कहे, कहीं कैसे जाके बात बड़का भैया से। ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से, ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से। ला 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 ला, ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से, ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से।
का जाने बीमारी कवन हमके बधैले, जब से जवानी चढ़ल जुलुम बकैले। हाँ, का जाने बीमारी कवन हमके बधैले, जब से जवानी चढ़ल जुलुम बकैले। सौंसे देहिया गुदगुदाला, मन हवाई मोर बुझाला। सौंसे देहिया गुदगुदाला, मन हवाई मोर बुझाला। बात पूछी कैसे आम अमरैया से, ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से, ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से। ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से, ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से। कहीं आल शादी होई कबले गबनवा, कहिया भेटई है हमसे हमरो सजनवा। कहीं आल शादी होई कबले गबनवा, कहिया भेटई है हमसे हमरो सजनवा। भाग कबले हमरो जागे, कहिया मेहंदी हाथे लागे। भाग कबले हमरो जागे, कहिया मेहंदी हाथे लागे। बात पूछे लाई लगनी चिरैया से, ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से, ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से। ला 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 ला, ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से, ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से, ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से, ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से।
और अब बात उसकी जिसका इंतज़ार आप सबको था, यानी अब मैं बताने जा रही हूँ आखिर कौन है वो लकी विनर जिसका मैसेज बना है मैसेज ऑफ the week. तो उनका नाम है, यस, वो है शाबिर अली, मुजफ्फरनगर U.P से। शाबिर जी, बहुत बहुत मुबारक आपको, आपको मिला है Mahuaa Plus की तरफ से एक आकर्षक इनाम और आपका मैसेज बना है मैसेज ऑफ the week. दर्शकों, आपसे कहना चाहूँगी कि आपको भी सुनहरा मौका मिल सकता है, आपको भी Mahuaa Plus की तरफ से एक आकर्षक इनाम मिल सकता है। बस आपको क्या करनी है, कोशिश ये करनी है, हमें प्यारे प्यारे मैसेजेस यूं ही हम तक रोज़ाना भेजते रहिए, खूब सारे मैसेज हमें करिए, क्या पता आप ही हो वो लकी विनर। लेकिन आपको बता दूं कि अब आप ये मैसेज हमें कैसे करेंगे। फोन उठाइए, टाइप कीजिए SDS, दीजिए स्पेस, टाइप कीजिए अपना मैसेज और उसे भेज दीजिए 58888 पर, यानी कि 58888 पर। याद रखिए, आपका मैसेज हो सकता है मैसेज ऑफ the week. तो चलिए इस वादे के साथ कि आपसे फिर होगी मुलाकात, पढ़ूंगी आपके दिल से भेजे गए प्यारे प्यारे SMS को। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। Take care and bye bye to all.
दो दिल मिले तो फूल खिले और दिल से निकले SMS दिल से, SMS दिल से, SMS दिल से।